Namskar doston, मेरा नाम Pankaj yadav और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Pankaj study centre. दोस्तों आज की इस video में आपका भाई बताने वाला है कि मोल प्रभाज क्या है, साथ ही साथ इसका सूत्र भी बताऊंगा, सूत्र का निर्माण कैसे करते हैं वो भी बताऊंगा और इस पे हम किसी भी सवाल को हल कैसे करते हैं वो भी मैं बारीकी से आपको समझाऊंगा। यदि देख देख करके YouTube पे video थक चुके हैं, नहीं समझ में आया है, तो यहाँ आप सही जगह पे आए, आपको बिल्कुल बारीकी से समझ में आ जाएगा कि आखिर ये मोल प्रभाज क्या है, इसको कैसे समझा जाए, क्योंकि आप सबको पता है कि एग्जाम की दृष्टि से ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और बारीकी से मैं आपको समझाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ डिफिनेशन लिखा हुआ है, लेकिन आपको बिल्कुल नहीं डरना है क्योंकि मैं इसको पहले पढ़ूंगा फिर उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा। जैसा कि ऊपर लिखा गया है मोल प्रभाज, और मोल प्रभाज को दूसरे नाम में हम इसे ऐसे भी बोल सकते हैं मोल, मोल, ये इसको मोल अंश भी बोलते हैं, यानी मोल प्रभाज या मोल अंश दोनों हम बोल सकते हैं, जिसे अंग्रेजी में हम बोलते हैं मोल फ्रैक्शन। ओके, अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, यदि आपसे कोई पूछे कि भाई मोल प्रभाज या मोल अंश को किससे प्रदर्शित करते हैं, यानी किससे उसको दिखाते हैं, तो आप हमेशा कहोगे भाई एक्स से प्रदर्शित करते हैं। किससे? एक्स से प्रदर्शित करते हैं, यानी एक्स से उसको दिखाते हैं। ओके, अब इसका जो डिफिनेशन मैं नीचे लिखा हूं मैं उसको पहले पढ़ूंगा, फिर आपको मैं बारीकी से समझाऊंगा, ठीक है। जैसा कि लिखा गया है कि विलयन में मौजूद कोई एक घटक के मोलों की संख्या तथा विलय एवं विलायक के कुल मोलों की संख्या के अनुपात को उस घटक का मोल प्रभाज कहलाता है। और यह बात आपको बिल्कुल समझ में नहीं आई होगी, अब मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहले बात है यहाँ पे विलयन में मौजूद कोई एक घटक, यहाँ एक कोई एक घटक है और यहाँ एक विलयन आप देख रहे हैं ऊपर, है ना। तो यहाँ आपके मन में ये सवाल आएगा कि विलयन किसे कहते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, विलयन, विलय, विलायक, इन सब पर मैं पहले ही ऑलरेडी एक वीडियो क्रिएट कर रखा है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो ऊपर आई के बटन में आपको मिल जाएगा। फिलहाल वहां देखने की अभी ज़रूरत नहीं है, मैं आपको समझा देता हूं यहां भी। ओके, अगर नहीं समझ में आए तो ऊपर देख लेना। जैसे कि यहाँ लिखा गया विलयन, विलयन किसे कहते हैं? विलयन वह कहलाता है जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण हो, उसे विलयन कहते हैं। या आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि विलयन किसे कहते हैं, जिसमें विलय और विलायक का मिश्रण हो उसे हम विलयन कहते हैं। ओके, तो विलयन में मौजूद कोई एक घटक, भाई एक घटक कह रहा है, सवाल यह उठता है कि ये घटक क्या है, है ना। तो देखिए घटक दो होते, कितने? दो। कौन कौन? एक विलय और दूसरा विलायक होता है। क्या क्या? एक विलय और दूसरा विलायक। घटक कितने? दो, एक विलय और दूसरा विलायक। ओके, समझ गए। और विलय क्या है, विलायक क्या है, ऊपर आई के बटन में रखा है, वो देख लेना। देखिए मैं आपको समझा देता हूँ। विलय, विलय जैसे कि चीनी हो गया, ओके, और नमक हो गया, ये सब विलय है। और विलायक क्या हो गया, जैसे कि पानी हो गया, और उसके बाद दूध हो गया, मिट्टी तेल हो गया, मतलब लिक्विड फॉर्म में हो। तो विलय किसे कहते हैं? विलय ऐसा पदार्थ है जो विलायक में घुल जाता है, उसे हम विलय कहते हैं। मैं आपको बारीकी से समझाता हूँ, वैसे भी मैं पिछले वीडियो में बता रखा है। तो देखिए कोई एक घटक, घटक यानी घटक तो दो होते हैं, एक विलय और दूसरा विलायक। तो जैसे कि यहाँ पे मैं लिखा विलय, ओके, और दूसरा मैंने लिखा विलायक, ओके। तो भाई विलय का जैसे उदाहरण हो गया चीनी, ओके, नमक, ईटीसी, ओके। और दूसरा विलायक का क्या उदाहरण हो गया, जैसे कि दूध हो गया, है ना, और उसके बाद पानी हो गया। तो आप समझ लो विलय किसे कहते हैं, ऐसा पदार्थ जो विलायक में घुल जाए। तो चीनी क्या होगा, दूध में घुल जाए, क्योंकि ये विलायक का उदाहरण, नमक भी पानी में घुल जाएगा। और विलायक किसे कहते हैं, तो विलय अगर कोई आपसे पूछे कि विलय किसे कहते हैं, तो आप कहोगे कि विलय वह कहलाता है जो विलायक में घुल जाए, उसे विलय कहते हैं, ओके। और विलायक किसे कहते हैं, विलायक वह कहलाता है जो विलय को अपने अंदर घोल लेता है, उसे विलायक कहते हैं। अब बात आती है कि विलयन किसे कहते हैं, तो विलयन उसे कहते हैं जो विलय और विलायक के दोनों के मेल से जो बनता है उसे हम विलयन कहते हैं। तो घटक समझ गए। तो यहाँ कहा जा रहा है कि कोई एक घटक हम लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ समझिए, कोई एक घटक के मोलों की संख्या, यानी कोई एक घटक, या तो विलयन के मोलों की संख्या यानी विलय के मोलों की संख्या या फिर विलायक के मोलों की संख्या, कोई कहा, कहा जा रहा है एक घटक ले लेना है, ठीक है। तो मैं आपको समझा रहा हूं, ठीक है। तो कोई एक घटक के मोलों की संख्या तथा विलय एवं विलायक के मोलों की कुल संख्या, तो विलय एवं विलायक के मोलों की कुल संख्या के अनुपात को उस घटक का मोल प्रभाज कहलाता है। अब देखिए मैं आपको बारीकी से पहले समझ लेते हैं कि मौजूद कोई एक घटक के मोलों की संख्या समझ लेते हैं, यानी कोई एक घटक की मोलों की संख्या निकाल। आपसे पूछे जा, पूछेगा कोई कि भाई कोई एक घटक है, तो मान लेते हैं इसमें से कोई भी पूछ सकता है कि भाई विलय के घटक यानी विलय के, यहाँ देखिए कोई एक घटक के मोलों की संख्या, तो पूछ दिया जाए कि विलय के मोलों की संख्या का बराबर क्या होता है, ये अगर कोई पूछ दे तो क्या बताओगे, है ना। विलय के मोलों की संख्या बराबर क्या होता है या विलायक के मोलों की संख्या बराबर क्या होता है, तो क्या जवाब दोगे। तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ मैं लिखूंगा कि कोई एक घटक, तो मैं आपको दोनों घटक मैं यहाँ समझा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे कि विलय के मोलों, ओके, की संख्या बराबर, ओके, यहाँ पे अब इसको मैं रिमूव करता हूँ। विलय के मोलों की संख्या का जो सूत्र होता है वो मैं आपको बता दूं। सबसे पहले विलय के मोलों की संख्या, इसको जो हम डिनोट करेंगे यानी इसको प्रदर्शित करते हैं इसको एन से, स्मॉल एन से, तो इसको क्या मानो, स्मॉल एन ए मान लो, ठीक है, ये पहला हो जाएगा और दूसरा जो हम लिखेंगे बता देंगे, ठीक है। तो ये इसको प्रदर्शित करते हैं और इसका सूत्र क्या होता है, विलय, विलय का भार बटे में विलय का अनुभार। ओके फ्रेंड्स, है ना। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास आ गया क्या, विलय के मोलों की संख्या बराबर क्या होगा, विलय का भार बटे में विलय का अनुभार। यदि कोई पूछे तो ये बोल देना, ठीक है, मैं आपको समझा। अब ये तो विलय हो गया, अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ विलायक, ओके, विलायक, विलायक के मोलों की संख्या। अच्छा, पहले इसको किससे प्रदर्शित करते थे, इसको भी स्मॉल एन से, और इसको मान लो बी, ओके, इससे प्रदर्शित करते हैं। अब इसका सूत्र क्या होगा फ्रेंड्स, तो इसका सूत्र वही होगा जैसे विलय का भार बटे विलय का अनुभार है ना, तो यहाँ पे क्या होगा, विलायक का भार, यहाँ पे क्या होगा इसका सूत्र, विलायक का, विलायक का भार बटे में विलायक का अनुभार। ओके, यदि कोई पूछे ना तो ये आप सूत्र बता दीजिएगा, विलायक का अनुभार। ओके फ्रेंड्स, समझ में आ रही ना दोस्तों। तो ये दोनों सूत्र हुआ। अब ये तो हो गया, जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि विलय में मौजूद कोई एक घटक की मोलों की संख्या, तो कोई एक घटक, जैसे ये पहला है ये दूसरा, कोई एक घटक ले लेना है, तो ये घटक की मोलों की संख्या है, एक घटक के मोलों की संख्या तथा विलय एवं, अब भाई विलय एवं विलायक के कुल मोलों की संख्या के अनुपात, अनुपात का मतलब बट्टा में रख देना है, अनुपात को उस घटक का मोल प्रभाज कहलाता है। क्या कहलाता है, मोल प्रभाज। तो जैसा कि अब हम सूत्र का निर्माण करेंगे, किसका, सूत्र का निर्माण करेंगे, तो मोल प्रभाज के सूत्र का निर्माण करें, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे मोल प्रभाज, ओके, मोल प्रभाज। अब मोल प्रभाज का सूत्र यहाँ पे लिख रहे हैं, तो अगर मान लेते हैं कि मोल प्रभाज, अब किसका मोल प्रभाज निकाल रहे हैं, जैसे कि विलय के मोलों की मोल प्रभाज, विलय के मोल प्रभाज या विलायक का मोल प्रभाज। तो अगर आप यहाँ पे निकालना चाहते हैं कि विलय के मोल प्रभाज, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ लिखा क्या, विलय के मोल प्रभाज बराबर सूत्र, ये आपको निकालना है। तो मोल प्रभाज को हम किसे एक्स से प्रदर्शित करते हैं, तो आप निकाल रहे हैं विलय का मोल प्रभाज, तो विलय वाला जो आप देख रहे हैं इसमें हम ए मान चुके हैं ना, तो यहाँ पे ए आपको लिख देना है एक्स ए। अब इसका आपको सूत्र का निर्माण कर लेना है, ओके।
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिख दिया मैंने विलय के मोल प्रभाज यानी एक्स है, ये आपको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, जैसा कि सूत्र में कह रहा है कि कोई एक घटक की मोलों की संख्या, तो कोई एक घटक मान लेते हैं विलय के मोलों की संख्या, क्योंकि विलय निकाल रहे हैं तो विलय की मोलों की संख्या यानी एन ए, तो आपको लिख देना है एन ए, विलय के मोलों की संख्या यहाँ पे लिख देना है, ठीक है, बराबर देकर के लिखिए विलय के मोलों की संख्या। ओके फ्रेंड्स, मैंने लिख दिया, क्योंकि देखिए परिभाषा के अकॉर्डिंग ही चल रहा है, क्योंकि कहा जा रहा है कोई एक घटक की मोलों की संख्या, तो मैंने पहला लिया विलय, विलय मोल प्रभाज यानी विलय के मोल प्रभाज हम निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इसका क्या होगा, विलय की मोलों की संख्या बट्टे में, फिर बट्टे में क्या है, विलय एवं विलायक के कुल मोलों की संख्या। तो विलय पहले लिखेंगे क्या, विलय प्लस विलायक, ओके, विलायक के मोलों की संख्या, क्या लिखेंगे, के मोलों की संख्या। अब ये जो आया ये फ्रेंड्स क्या है, सूत्र आया। ओके, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे सूत्र का निर्माण आया कि विलय के मोलों मोल प्रभाव प्रभाज आपको अगर निकालना है तो क्या सूत्र होगा, विलय के मोलों की संख्या बटे में विलय प्लस विलायक के मोलों की संख्या, क्योंकि यह सूत्र के अकॉर्डिंग ही चला, कोई एक घटक मैंने ले लिया। ओके, अब इसको हम दर्शाएंगे, कैसे दर्शाएंगे, जैसे कि एक्स ए है, है ना, इक्वल, अब विलय के मोलों की संख्या, तो विलय के मोलों की संख्या किससे हम प्रदर्शित करें, एन ए से, तो हम लिखेंगे क्या, एन ए, ओके, और बट्टे लगाएंगे विलय प्लस विलायक, विलय हमारे पास क्या है, तो विलय, विलय आप देख सकते हैं एन ए ही है, तो हम लिखेंगे एन ए प्लस यहाँ पे क्या है, विलायक, क्योंकि यहाँ विलायक है ना प्लस में, तो विलायक के मोलों की संख्या, तो यहाँ विलायक क्या एन बी है, तो हम लिखेंगे क्या एन बी। तो फ्रेंड्स ये जो हमारे पास आया, ये हमारे पास क्या है, ये सूत्र का निर्माण हो गया। ओके फ्रेंड्स, अब इसी तरह अगर ये विलय के मोल प्रभाज निकल गया ना, अब उसी तरह अगर आपको कहा जाए कि विलायक के मोलों की संख्या, ये जो आप देख रहे हैं, तो अगर आपको कहा जाए कि विलायक, विलायक के मोल प्रभाज आपको निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, बिल्कुल सेम है, विलायक का कैसे निकलेगा, जैसे यहाँ पे एक्स ए है तो आपको लिखना क्या पड़ेगा, यहाँ पे एक्स बी, क्यों, क्योंकि ये तो एक्स हमारे पास मोल प्रभाज है, बी क्यों लिखे, क्योंकि विलायक के मोलों की संख्या यहाँ एन बी है, तो ये बी वाला आपको पार्ट लिख देना है, ठीक है, बराबर। फिर वही करना है, क्या करना है, ऊपर जैसे विलय के मोल, मोलों की संख्या ऊपर लिखा है बट्टे में, ये विलय प्लस विलायक के मोलों की संख्या, तो अब देखिए हम निकाल रहे हैं क्या, एक्स बी यानी विलायक निकाल रहे हैं, तो ऊपर लिखा आएगा विलायक के मोलों की संख्या, तो विलायक के मोलों की संख्या क्या आएगा हमारे पास, एन बी, तो ऊपर लिखना पड़ेगा हमारे पास क्या, एन बी, ओके, और बट्टे में ये जो नीचे है विलय प्लस विलायक वही रहेगा, तो आपको लिख देना है क्या, एन ए प्लस में एन बी मैंने लिख दिया। अब ये जो आया हमारे पास, ये भी क्या आया मेरे फ्रेंड्स, ये भी एक सूत्र का निर्माण हो गया, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं कि ये समीकरण एक और ये समीकरण दो, तो इन दोनों से अब हम निकाल सकते हैं एक और सूत्र। कैसे? अब सवाल ये उठता है कि हम क्यों निकालेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आपको कहा जाए कि मान लेते किसी ऐसा सवाल दे दिया जाए जिस सवाल में कहा जाए कि भाई विलय की मोलों की संख्या दे रखा है और आपको कहा जाए कि आप निकाल करके बताओ विलय की मोलों की संख्या क्या होगी, मतलब कोई एक संख्या दे दे कि भाई विलय की मोलों की संख्या इतना दे रखा हूं, अब विलय की मोलों की संख्या निकाल करके बताओ, तो कैसे निकालेंगे? तो इन दोनों जो आप देख रहे हैं इसी दोनों से निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? पहले आपको कर देना क्या, दोनों तरफ, दोनों तरफ जोड़ने पर इन दोनों समीकरण को क्या कर देना है, जोड़ देना है। तो फिलहाल अगर जोड़ेंगे तो इसको तो हमें मिटाना पड़ेगा क्योंकि जगह की हमें कमी है। तो आइए मैं पहले इसको मिटा देता हूँ, उसके बाद यहाँ से एक सूत्र हम फिर निर्माण करेंगे। ओके दोस्तों, अगर आपके एग्जाम में पूछे कि मोल प्रभाज यानी मोल अंश का डिफिनेशन दो, तो बस यही करना है, इतना लिख देना है। लिखने के बाद यहाँ तक सिर्फ दर्शा देना, उससे ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना दिखा दिए बहुत हुआ। मैं कहता हूँ यहाँ तक छोड़ दिए ना, बस बहुत हुआ। एग्जाम में आए यहाँ तक छोड़ दो, हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ सब निकालना बहुत ज़रूरी है, तो आइए मैं आपको बारीकी से समझाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख लो, यहाँ पे मैंने लिख दिया है, यहाँ पे एक्स ए इक्वल इतना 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 मैंने लिख दिया। तो एक्स ए क्या है, ये विलय के प्रभाजों की संख्या यानी विलय के मोल प्रभाज की संख्या, और ये एक्स बी क्या है, तो आपको पता है ये विलय के मोल प्रभाजों की संख्या है। तो इन दोनों को आपस में क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो दोनों तरफ जोड़ दो, यानी इधर आएगा ये जोड़ेंगे तो एक्स ए और प्लस इधर हो जाएगा एक्स बी, इसको जोड़ेंगे तो ऊपर वाले को ऊपर लिख दो पहले एन ए और बटे में एन ए प्लस में एन बी, ओके, प्लस नीचे वाले को ये भाग जोड़ दो, यानी एन बी बटे में N A plus N B. अब देखो ये दोनों सेम है, दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा हमारे पास, दोनों का एलसीएम लेंगे तो वही होगा एन ए प्लस में एन बी, ओके, दोनों का एलसीएम। अब ऊपर है, इनसे इसमें भाग देंगे तो क्या एक बचेगा, एक से इसमें गुना करेंगे तो एन ए और प्लस में क्या होगा, इससे इसमें भाग देंगे तो एक और एक में एन बी से गुना करेंगे तो एन बी, ओके फ्रेंड्स, यही ना होगा। और ये जो बराबर में देख रहे हैं एक्स ए प्लस में एक्स बी आप लिख सकते हैं, है ना। अब यहाँ से देखो ये दोनों क्या होगा, ये दोनों सेम है ऊपर नीचे, N A plus N B, N A plus N B, ये दोनों आपस में कटेगा वन मरतबे, यानी एक से भाग लग के कट जाएगा। तो हमारे पास क्या बचेगा यहाँ पे, एक्स ए प्लस में एक्स बी इक्वल वन बचेगा। तो यहाँ से भी एक सूत्र का निर्माण हो गया। अगर आपको यहाँ पे पता है कि एक्स ए क्या है तो विलय के मूलों की संख्या, और एक्स बी क्या है, विलायक के मूलों की संख्या। अगर मान लेते हैं यहाँ पे एक्स ए यानी विलय की मूलों की संख्या कोई दे दिया, मान लेते हैं यहाँ पे विलय की मूलों की संख्या पाँच दे रखा है, ठीक है। अब विलायक की मूलों की संख्या निकालना है तो विलय की मूलों की संख्या जगह पाँच रख देंगे, प्लस में एक्स वी इक्वल वन, इसीलिए एक्स वी इक्वल क्या होगा वन प्लस का पाँच इधर आया तो माइनस का पाँच, तो एक्स वी इक्वल एक में से पाँच गया तो माइनस का कितना होगा चार। इस तरह से आप निकाल सकते हैं। तो ये भी एक आ गया हमारे पास सूत्र। यदि कोई पूछे कि भाई मैं तुझे विलय की मोलों की संख्या दे रख देखता हूँ और विलायक की मोलों की संख्या निकाल करके बताओ, तो इस सूत्र की मदद से आप आसानी से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, दोस्तों को भी शेयर करना। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।